दोस्तों, आपके जोड़ों के अंदर ग्रीस का कम हो जाना यानी चिकनाई का कम हो जाना एक बहुत बड़ा कारण है जिसकी वजह से आपके अंदर बहुत सारी अलग अलग तरह की जोड़ों से रिलेटेड प्रॉब्लम्स हो सकती हैं। जैसे कि इस ग्रीस के कम हो जाने से आपके जोड़ों के अंदर सूजन आ सकती है, दर्द आपको हो सकता है, चलने फिरने में, उठने बैठने में आपको परेशानी हो सकती है, वगैरह वगैरह। अगर किसी कारण से आपकी बॉडी के अंदर ये ग्रीस कम हो जाता है, आपके जोड़ों में चिकनाई कम हो जाती है, तो उसकी वजह से आपके जोड़ों की जो दो हड्डियों के सिरे हैं वो आपस में टकराने लगते हैं और इसकी वजह से आपको बहुत सारी प्रॉब्लम्स फेस करनी पड़ती हैं। तो इसीलिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि अगर किसी वजह से आपके जोड़ों के अंदर ये चिकनाई कम होने लगी है तो उसको किसी ना किसी तरीके से आपको पूरा करना ही चाहिए। और अगर आपकी चिकनाई ये मेंटेन है तो उसको इसी तरह से बनाए रखना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है ताकि फ्यूचर में आपको जोड़ों से संबंधित कोई भी परेशानी ना फेस करनी पड़े। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको यही सब बताने वाला हूँ। आज मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने जोड़ों के अंदर इस चिकनाई को कैसे बढ़ा सकते हैं अगर आपके अंदर ये कम है, और अगर आपके अंदर ये कम नहीं भी है, आप जवान भी हैं, तो इसको आप कैसे मेंटेन रख सकते हैं ताकि आने वाले समय में बुढ़ापे में आपको जोड़ों से संबंधित, घुटनों के दर्द से संबंधित, कमर से दर्द से रिलेटेड ऐसी कोई भी प्रॉब्लम फेस करनी नहीं पड़े। तो चलिए बिना किसी देरी के इस वीडियो को शुरू करते हैं। मेरा नाम डॉक्टर सलीम है और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल Healthy Hamesha। दोस्तों, सबसे पहले ये जानना ज़रूरी है कि किन कारणों से आपके जोड़ों के अंदर ग्रीस कम होता है। सबसे पहला और सबसे मेजर कारण है आपकी बढ़ती हुई उम्र। जैसे जैसे हमारी उम्र बढ़ती है वैसे वैसे हमारे जोड़ों के अंदर से जो ग्रीस है वो कम होना शुरू हो जाता है और इसी वजह से आपने देखा होगा कि बुज़ुर्गों के अंदर जोड़ों से संबंधित प्रॉब्लम्स जो हैं वो बहुत ज़्यादा पाई जाती हैं। एक दूसरी प्रॉब्लम है ऑस्टियोआर्थराइटिस। ये एक तरह की गठिया होती है जिसके अंदर आपके जोड़ों में जो फ्लूइड है, जो synovial fluid है, चिकनाई है या ग्रीस आप इसे कहते हैं, ये कम होने लगता है और इसकी वजह से भी आपको जोड़ों में दर्द और सूजन वगैरह की शिकायतें होने लगती हैं। जो लोग बहुत ज़्यादा बैठने का काम करते हैं, बिल्कुल भी चलते फिरते नहीं हैं और आराम ज़्यादा करते हैं, उनके अंदर भी जोड़ों के अंदर synovial fluid की कमी होनी पाई जाती है। इसके अपोजिट जो लोग बहुत ज़्यादा लोड डाल देते हैं अपने जोड़ों के ऊपर, फॉर एग्जांपल जो बॉडी बिल्डर्स होते हैं या स्पोर्ट पर्सन्स होते हैं या एथलीट्स होते हैं, अक्सर इन लोगों के अंदर धीरे धीरे जॉइंट प्रॉब्लम्स होनी शुरू हो जाती हैं। तो ये भी एक कारण है जो कि आपके जोड़ों के अंदर ग्रीस को कम कर सकता है। इसके अलावा जो लोग बहुत ज़्यादा खट्टा खाते हैं या जो लोग डायबिटिक होते हैं, इनके अंदर भी जोड़ों में ग्रीस कम होने लगता है। Last but not the least, Ayurveda ये मानता है कि जो लोग खड़े होकर पानी पीते हैं उनके अंदर भी जोड़ों में ग्रीस कम हो सकता है। ये वैसे साइंटिफिकली प्रूवन नहीं है, बट आयुर्वेद ऐसा मानता है। दोस्तों, ये वो फैक्टर्स हैं जिनकी वजह से आपके जोड़ों के अंदर ग्रीस कम होता है, तो इनका ध्यान रखना आपके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, तभी आप अपने अंदर इस ग्रीस को प्रिजर्व कर सकते हैं, क्योंकि मैं हमेशा कहता हूँ prevention is always better than cure. अब सवाल आता है कि अगर आपके जोड़ों के अंदर से ये ग्रीस कम हो गया है, आपकी जोड़ों में दर्द रहने लगा है और आपको चलने फिरने में परेशानी हो रही है, तो क्या इस ग्रीस को दोबारा से बढ़ाया जा सकता है? बिल्कुल बढ़ाया जा सकता है दोस्तों। बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो ये सोचते हैं कि अगर आपके जोड़ों में से ग्रीस कम हो जाता है, ख़त्म हो जाता है, तो उसको दोबारा से नहीं बढ़ाया जा सकता, जबकि ये गलत है, क्योंकि बहुत सारे ऐसे नेचुरल ट्रीटमेंट्स हैं जो कि आपके जोड़ों के अंदर इस ग्रीस को बढ़ाने का काम करते हैं। अगर आपके जोड़ों के अंदर ग्रीस कम हो गया है, स्पेशली आपके घुटने में से ग्रीस कम हो गया है, उसकी वजह से आपको चलने फिरने में परेशानी है, सीढ़ियाँ चढ़ने में दिक्कत है, आपके घुटनों में दर्द और सूजन की शिकायत है और कट-कट की आवाज़ें आने लगी हैं, तो आपको सबसे पहली चीज़ जो फ़ौरन इस्तेमाल करनी शुरू कर देनी चाहिए वो है अखरोट। दोस्तों, अखरोट एक बहुत ही बढ़िया चीज़ है जिसके अंदर आपको हेल्दी फैट्स मिलते हैं, इसके अंदर आपको कैल्शियम मिलता है, विटामिन डी थ्री मिलता है, ओमेगा थ्री फैटी एसिड्स मिलते हैं और बहुत सारे मिनरल्स और विटामिन्स भी इसके अंदर आपको मिल जाते हैं। और ये सभी चीज़ें जो हैं आपके जोड़ों को मजबूत बनाने के लिए, हेल्दी बनाने के लिए और जोड़ों के अंदर मौजूद सूजन को कम करने में, चलने फिरने में आसानी करने के लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होते हैं। अखरोट अगर आप रेगुलरली खाते हैं तो उससे आपके जोड़ों के अंदर जो ग्रीस है वो भी बढ़ना शुरू हो जाता है और आपके जो जोड़ हैं वो ज़्यादा बेहतर तरीके से काम कर पाते हैं, आपको चलने फिरने में, उठने बैठने में दिक्कत का सामना नहीं करना पड़ता है। अगर आप अखरोट को खाना स्टार्ट करना चाहते हैं तो इसके लिए आपको रोज़ाना तीन से चार अखरोट ज़रूर खाने चाहिए। तीन से चार अखरोट आप ले लीजिए और उसकी गिरी निकाल कर रात को सोते समय एक कटोरी पानी के अंदर आप भिगो कर रख दीजिए। सुबह जब आप उठते हैं तो सबसे पहले खाली पेट आपको ये गिरी लेनी है और अच्छी तरह से चबा चबा कर खानी है। सिर्फ एक महीना अगर आप लग कर ये कर लेंगे दोस्तों तो सिर्फ एक महीने के अंदर ही आप अपने जोड़ों के अंदर बहुत ही ज़बरदस्त इंप्रूवमेंट देखेंगे और आपके जो दर्द वगैरह की शिकायत है जोड़ों में, ये काफ़ी हद तक सिर्फ एक महीने के अंदर ही कम होनी शुरू हो जाएगी। दूसरी होम रेमेडी जो कि आप इस्तेमाल कर सकते हैं अपने जोड़ों के दर्द को कम करने के लिए और ग्रीस को बढ़ाने के लिए, वो है हार सिंगार के पत्ते। दोस्तों, हार सिंगार को पारिजात भी कहते हैं और ये एक ऐसा ट्री है जो कि पूरे इंडिया में आपको आराम से मिल जाता है। अगर आप ढूंढेंगे तो शायद आपके घर के आसपास भी आपको एक दो ट्रीज इसके मिल जाएंगे। आपको क्या करना है, आपको आठ से दस पत्ते लेने हैं हार सिंगार के और इनको अच्छे से कुचल लेना है खुरल के अंदर। उसके बाद आपको एक गिलास पानी लेना है और इस गिलास पानी को आपको उबालना है। उबलते हुए पानी में आप ये जो पत्ते आपने कुचले थे इनको डाल दीजिए और तीन चार बॉईल इसको अच्छे से आप दे दीजिए। जब तीन चार बॉईल इसके अंदर आ जाएं तो इसको आप आग से उतार दीजिए और एक ढक्कन इसके ऊपर ढक के इसको पाँच से सात मिनट के लिए छोड़ दीजिए। पाँच सात मिनट के बाद जब ये थोड़ा सा हल्का ठंडा हो जाएगा तो इसको आप छान लीजिए और सुबह सुबह खाली पेट इसको आप इस्तेमाल कीजिए।
अगर इसकी इफिकेसी को और ज़्यादा आप बढ़ाना चाहते हैं तो उबालते समय आप इसके अंदर थोड़ा सा अदरक या सूखा हुआ अदरक जिसे सोंठ बोलते हैं वो भी आप इसके अंदर डाल सकते हैं, उससे जो इसकी इफिकेसी है वो और भी ज़्यादा बढ़ जाएगी। दोस्तों हार सिंगार जो होता है ये एंटी इन्फ्लामेटरी होता है और पेन किलर होता है और इसके साथ साथ एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टीज़ भी इसके अंदर होती हैं और इसी वजह से ये आपके जोड़ों के अंदर मौजूद सूजन को कम करता है, दर्द को कम करता है और ग्रीस को बढ़ाने का काम करता है और ऑक्सीडेटिव डैमेज जो कि आपके जोड़ों को ख़राब करती है उसको भी कम करने का काम करता है। तीसरी चीज़ है कोकोनट वाटर यानी कि नारियल पानी। दोस्तों नारियल पानी एक बहुत ही बढ़िया होलसम न्यूट्रिशियस चीज़ है जो कि हर इंसान को रोज़ाना ज़रूर पीना चाहिए। आज की डेट में दुनिया में सिर्फ अकेला नारियल पानी ही एक ऐसी चीज़ है जिसके अंदर कोई भी कंटेमिनेशन नहीं हो सकता है, ये हंड्रेड परसेंट प्योर होता है। अगर आप नारियल पानी को रोज़ाना इस्तेमाल करते हैं तो इसकी वजह से आपके जोड़ों के अंदर जो सूजन है वो कम होती है, आपके जोड़ों के अंदर दर्द कम होता है और इसके साथ साथ आपके जोड़ों के अंदर चिकनाई यानी ग्रीस जो है वो भी बढ़ने लगती है। नारियल पानी का पीएच अल्कलाइन होता है और इसी वजह से इसको रेगुलरली अगर आप इस्तेमाल करते हैं तो उससे आपके शरीर के अंदर जो मौजूद जो एसिडिटी होती है खून में वो एसिडिटी कम होने लगती है और इसकी वजह से भी आपके जोड़ों के अंदर सूजन और दर्द कम करने में आपको काफ़ी ज़्यादा आसानी होती है। एक गिलास नारियल पानी आपको रोज़ाना दिन में कम से कम एक टाइम ज़रूर पीना चाहिए। इन तीन चीज़ों के अलावा दोस्तों आपको अपनी डाइट के अंदर कैल्शियम और विटामिन डी का भी ख़ास ध्यान रखना चाहिए, क्योंकि कैल्शियम और विटामिन डी आपकी हड्डियों की और जोड़ों की सेहत के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। अगर आपके अंदर विटामिन डी या कैल्शियम की कमी है तो उसकी वजह से आपके जोड़ कमज़ोर पड़ जाते हैं, आपकी हड्डियां कमज़ोर होने लगती हैं और जोड़ों के अंदर मौजूद जो कार्टिलेज होती है वो भी ख़त्म होने लगती है, जिसकी वजह से ग्रीस कम हो जाता है। तो इसलिए आपको रोज़ाना कम से कम एक गिलास दूध ज़रूर पीना चाहिए, क्योंकि दूध के अंदर आपको विटामिन डी भी मिलता है और कैल्शियम भी मिलता है। इसके अलावा कैल्शियम के लिए और भी बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो आप ले सकते हैं, कोई कैल्शियम का अच्छा सप्लीमेंट भी ले सकते हैं। इसके अलावा विटामिन डी थ्री की अगर मैं बात करूं तो सनलाइट सबसे बढ़िया सोर्स होता है विटामिन डी थ्री का। तो रोज़ाना कम से कम एक घंटा आपको सनलाइट के अंदर ज़रूर बिताना चाहिए, जिससे आपके अंदर इसकी कमी पूरी होती रहे। इसके अलावा बहुत सारी खाने पीने की चीज़ें भी ऐसी हैं जिनमें विटामिन डी थ्री होता है, जैसे कि फिशेज़ के अंदर होता है, मशरूम्स के अंदर होता है, बादाम के अंदर होता है, अखरोट के अंदर होता है और इसके अलावा एग्स वगैरह के अंदर भी विटामिन डी थ्री काफ़ी ज़्यादा होता है। लेकिन सिर्फ डाइट के थ्रू अगर आप विटामिन डी पूरा करना चाहते हैं तो आपको ये पूरा नहीं हो पाएगा। एक दिन में कम से कम पंद्रह सौ से दो हज़ार इंटरनेशनल यूनिट्स आपको चाहिए होते हैं विटामिन डी थ्री के। इतना विटामिन डी थ्री आप अगर सिर्फ एक घंटा सनलाइट के अंदर रह लेते हैं तो उससे आप पूरा कर सकते हैं। इसके अलावा एक्सरसाइज भी दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट है उन सभी लोगों के लिए जिनको जोड़ों से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम है।
अगर आपको प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा है घुटनों में या जोड़ों में तो आपको हल्की हल्की स्पीड से जितनी आपकी बॉडी अलाउ करे उतनी स्पीड से आपको टहलना चाहिए। और अगर आपके अंदर ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं है या अगर आप जवान हैं, आप कर सकते हैं, तो आपको थोड़ा सा मीडियम स्पीड से टहलना चाहिए या फिर जॉगिंग करनी चाहिए। इसके अलावा अगर आप ओवरवेट हैं तो आपको वज़न घटाना चाहिए, क्योंकि वज़न बढ़ने से भी आपके जोड़ों के ऊपर एक्स्ट्रा लोड आता है और आपके जोड़ों में से ग्रीस कम होने लगता है। दोस्तों, मुझे उम्मीद है आज की ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी और इस वीडियो में आपने ज़रूर बहुत सारी नई बातें सीखी होंगी और अपने जोड़ों को आप ज़्यादा बेहतर तरीके से हेल्दी बना सकेंगे और उनके अंदर मौजूद जो ग्रीस है उसको भी बढ़ा सकेंगे। चलिए इसी के साथ इस वीडियो को यहीं पे समाप्त करता हूँ। अगर यहाँ तक वीडियो देखी है तो इसे लाइक ज़रूर कीजिए। चैनल पर अगर नए हैं और पहली बार वीडियो देखी है तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए और बेल आइकन ज़रूर प्रेस करिए ताकि सभी वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। इसी के साथ मैं डॉक्टर सलीम आपसे विदा चाहता हूं इस वादे के साथ कि फिर मिलूंगा इसी चैनल पर एक नई बहुत ही बढ़िया सी वीडियो के साथ। तब तक के लिए अपना बहुत ध्यान रखिए, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, रोज़ कुछ ना कुछ नया सीखते रहिए ताकि आप रह सकें Healthy hamesha.